नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना दोस्त अजय कुमार यादव एक बार फिर से हाजिर हूँ राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता खत्म होने के बारे में व इसकी जानकारी को लेकर।
राहुल गांधी के खिलाफ यह मामला उनकी उस टिप्पणी को लेकर दर्ज किया गया था जिसमें उन्होंने कथित तौर पर कहा था, सभी चोरों का समान उपनाम मोदी ही कैसे होता है। राहुल गांधी की इस टिप्पणी के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी भाजपा के नेता एवं विधायक और गुजरात के पूर्व मंत्री पूर्णेश मोदी ने शिकायत दर्ज कराई थी। वायनाड से लोकसभा सदस्य गांधी ने यह कथित टिप्पणी 2019 के आम चुनाव से पहले कर्नाटक के कोलार में आयोजित जनसभा में की थी। इस कानून के तहत हुई संसद सदस्यता रद्द। Representation of the people's act उन्नीस सौ इक्यावन की धारा आठ के सब सेक्शन तीन के तहत अगर किसी सांसद या विधायक को किसी अपराध में दोषी ठहराया जाता है और उसे दो साल या इससे ज़्यादा की सज़ा सुनाई जाती है तो उसकी संसद या विधानसभा सदस्यता खत्म हो जाएगी। वह रिहाई के छः साल बाद तक भी चुनाव भी नहीं लड़ पाएगा। सूरत की एक निचली अदालत ने राहुल गांधी को इस मामले में दोषी ठहराते हुए अधिकतम दो साल की सजा सुनाई है। हालाँकि अदालत ने राहुल गांधी को 30 दिन का वक्त भी दिया है ताकि वह हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकें।
लीगल एक्सपर्ट के मुताबिक लोकसभा सचिवालय ने राहुल गांधी की संसदीय सीट को खाली घोषित कर दिया है। इलेक्शन कमीशन अब इस सीट पर इलेक्शन का ऐलान कर सकता है। दिल्ली में राहुल गांधी को सरकारी बंगला खाली करने को भी कहा जा सकता है। अगर राहुल गांधी की सजा का फैसला ऊपरी अदालतें भी बरकरार रखती हैं तो वे अगले आठ साल तक चुनाव भी नहीं लड़ पाएँगे। दो साल की सजा पूरी करने के बाद वह छह साल के लिए अयोग्य रहेंगे। राहुल गांधी अब सूरत कोर्ट के फैसले को ऊपरी अदालत में चुनौती दे सकते हैं। कांग्रेस ने एक्शन की वैधानिकता पर भी सवाल उठाया है कि राष्ट्रपति ही चुनाव आयोग के साथ विमर्श कर किसी सांसद को अयोग्य घोषित कर सकते हैं। कांग्रेस क्या कर रही है? राहुल गांधी की टीम अब सूरत कोर्ट के फैसले को हाई कोर्ट में चैलेंज करने जा रही है। अगर सूरत कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील को वहाँ स्वीकार नहीं किया जाता है तो सीधे सुप्रीम कोर्ट में अपील की जाएगी। सूरत कोर्ट के फैसले के खिलाफ राहुल गांधी को अपील दायर करने के लिए तीस दिन का समय दिया गया है।